नमस्कार मैं हूँ अंकुर और आप देख रहे हैं सत्थ हिंदी का नियूस बुलेटिन इस बुलेटिन में आज मैं आपको बताऊंगा दिन भर की बड़ी खबरें एहम खबरें और एक विस्तिरित रिपोर्ट जो आप बीजेपी की राजनीती समझा देखें लेकिन उससे प ला रहा है अडानी मामले पर कॉंग्रेस बुलिया अडानी मामले में अनिच्छा से जाच कर रही है से भी ऐन्डिया गठवंदन में आपस में भढख कॉंग्रेस और ममता की पार्टी आपस में भड़े कानाडा भारत तनाव पर फिर बोला मिरकाब भारत चांच में मदद करे हम चिंतित है अब एक नजर बड़े ख़बनों पर टिकट मिलने के बाद कैलाज विजय वरगिये का बयान सुर्खिया बटो रहा है उन्होंने कहा है कि पार्टी ने टिकट दे दिया पर मैं अंदर से खुश नहीं हूँ मेरी लड़ने की एक प्रतिचत भी इच्चा ही नहीं है उन्होंने कहा कि अब हम बड़ नेता हो गए हैं बाशन देना और निकल जाना हाथ पाँ जोडने का नहीं उन्होंने कहा कि हमने तो प्लैन ये बनाया था कि रोज आठ सवा करनी है पाँच हेलिकॉप्टर से और तीन कार से लेकिन टिकट दे दिया गया इसके बाद कॉंग्रेस सेता सुप्याशीनेत ने उनके बयान को टूड कर कहा है ये है मद्दप्देश में बीजेपी की हालत बता दें बीजेपी बाकी सब लोगों को टिकट दे रही है लेकिन सियम शिबराज को अभी तक टिकट ही नहीं दिया है उनने तो अधिकारियों से ऐसे विदाई ली जैसे वो अब कोप भवन में जा रहे हूँ जानकारों का कहिना है मोधी 2024 की तयारी कर रहे हैं अगर शिबराज येसी नेता फिर से जीत गए तो उनको प्यम के लिए चिंता हो सकती है इसलिए उनको पहले ही खत्म कर दिया जाए अडानी को लेकर एक नई रिपोर्ट आई है जिसको बड़ा खुलासक कहा जा रहा है कॉर्परेट रिकॉर्स से पता चल लहा है जिन तेरे विदेशी फंडों की जान चल लही है उनमें से एक ओपल इन्वेस्टमेंट प्राइबेट लिम्टेड की जानकारी में घाल मिल है इंडिन एक्सपेस के जैम अजूमदार की एक वेशेज रुपोट के मताबिक ये एक व्यक्ति की कंपनी है मई 2019 में इसकी इस्तापना UAE में हुई थी कंपनी का पता भी सटीक नहीं है एक दूसरे कॉर्पोरेट सर्विस प्रोवाइडर ट्रस्ट लिंक इंटरनेशनल के पते पर ये दर्ज है सेवी की जात में मालूम हुआ कि ओवल इंवेस्टमेंट में जेनित कमोडिटीज जनरल ट्रेडिंग नाम की एक कंपनी की मालिकाना हिस्सेदारी है और एडेल हसन एहमद अलाली नाम का एक व्यक्ति कंपनी का इकलोता मालिक है जुलाई 2020 में ही एडेल हसन कंपनी के निदेशक भी बने है दुबई में बैठा ये अकीला आदमी कंपनी के आठ हजार कोड रोपे से जादा के शेरों का मालिक है और इन्हें नियंत्रित करता है एक्स्प्रेस की रिपोर्ट के मताबिक आडानी ग्रूप में मौरिशस कनेक्शन से पता चलने के बाद ओपन इन्वेस्टमेंट ने अपनी वेबसाइट बनाई है हिंडनवग रिपोर्ट ने अपनी रिपोर्ट में दाबा किया था कि ओपल इन्वेस्टमेंट की कोई वेबसाइट नहीं थी लिंकडिन पर कोई करमचारी नहीं है और कोई मार्केटिंग रिकॉर्ड भी नहीं है वाइपशाइट पर लिखा है कि कंपनी की प्रमुक गतिविदियां निवेश, होल्डिंग और समानी व्यापारिक गतिविदियां हैं अब मगर उनका निवेश पोर्टफोलियो भी सीमित है केबल अडानी पाबर के शरू में ही निवेश किया हुआ है ये सब पता चलने के बाद इंजिन एक्सपरस ने अडानी ग्रूप से फिर जबाब तलग किया मिल का जबाब देते हुए अडानी ग्रूप ने कहा जिस शेर धारक का नाम आ रहा है उससे संपर करें क्योंकि उनके पास कोई जानकारी नहीं है वहीं जोनित कमोडिटीस और ओपर इंवेस्टमेंट के मालिक ADL को भेजे गए इमेल का कोई जबाब ही नहीं आया है कॉंग्रेस ने अडानी समूद से संबंदित मामले में एक ताजा रिपोर्ट का हवाला देते हुए रमेश ने सोचल मीडिया मंच एक्सपर पोस्ट किया अडानी से जुड़ा एक नया खुलासा सामने आया है उसकी एक अन्य शेल कंपनी को मई 2019 में दुबाई में सिंगल पर्सन कंपनी यानि एक व्यक्ति की कंपनी के रूप में स्ताफित किया गया था जो अडानी पावर में आठ हजार करोड रूपए की एक्विटी को नियंतरित करती है इस खुलासे ते अडानी के शेल कंपनी के गयर कानून कारें की दुरगंद और जादा तेज हो गई है यह जैराम नमेश ने कहा उन्होंने सवाल किया कि दुबाई में इस्तित एक सिंगल पर्सन फर्म भारत की सबसे बड़ी निजी भिजली उत्पाड़क कंपनी अडानी पावर में आठ हजार करोड रूपए मूल की 4.7 प्रतिशत हिस्सेदारी को कैसे नियंतरित कर सकती है क्या ये कंपनी अडानी का ही एक और मुखोटा नहीं है जो अवैज, राउन, ट्रिपिंग और भारतिय प्रतिभूती कानूनों का खुलेयाम उलंगन कर रहा है रमेश ने ये भी पूछा सबसे बड़ा सवाल है कि आखर ये किसके भंड है उन्होंने आरोप लगाया कि सेवी द्वारा बिना किसी उस्साह के और अनिच्चा से की जारी जांच से कोई जवाब मिलता नहीं दिख रहा है कॉंग्रेस मासेचिप ने आगे का कि आगे का एकमातर रास्ता जेपीसी है जो आडानी महागोटाली की पीछे की पूरी कहानी की जांच करने में सक्षम होगी इंडिया गटबंदन वापस नहीं पढ़ गया है ताजा मावला ममता बनेजी के विदेश दोरे का है जिसको लेकर कॉंग्रेस नेता अधिर अजन चौदरी ने आरोप लगाया कि मुख्यमंतरी का ये दोरा सिर्फ मौज मस्की के लिए था और इसकी बज़े से राज के परकार में मंतरी और टी-म सी नेता डॉक्टर सशी पान्जा ने सवाल किया है कि क्या कॉंग्रेस नेत्रत उनके बेयान का समर्थन करता है डॉक्टर सची पांजा ने कहा कि उनका बयान व्यपक्षी दलों के गट बंदन इंडिया को नुक्सान पहुचा सकता है। उन्होंने कहा वो ममताब एनरजी और टीमसी के बारे में जो बयान दे रहे हैं मुझे नहीं पता कि क्या वो गट बंदन इंडिया को निशाना मराना चाहते हैं। अमेरिका की विदेश मंत्राले के प्रबक्ता मैथू मिलर ने कहा है कि कैनाडा में इस्थिती को लेकर हम चित्यत हैं। हमने कैनाडा से पूरा सयोग किया है। हमने भारत से भी अपील किया है कि वो जांच में मदद करें और यह अपील हम करते रहेंगी। इसके साथ इनोंने कहा कि भारत अमेरिका का एहम साजीदार है और हम भारत के साथ बहुत सारे मुद्दे पर काम करते हैं। लेकिन इस मुद्दे पर हम उनसे अपील करते हैं कि वो कैनाडा की जांच में सहीोग करें। मैथ्यू मिलर से समाचार इजनसी पीटिया के पत्रकार ने जब सबाल पूचा कि कनाडा की पियम जस्टिन टूडो के भारत पर लगाएगे आरोकों का भारत और अमेरिका की रिष्टे पर क्या असरत पड़ेगा। इस सबाल पर मिलर ने कहा मैं फिर से दोराना चाहता हूँ कि हम कनाडा के आरोकों से काफी चिन्तित हैं कनाडा का हम सयोग कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे भारत से अपील करते हैं कि वो भी जांच में कनाडा का सयोग करें भारत अमेरिका का सयोग ही देश है और हम अप्ति साज़दादी जारी रखेंगे लेकिन भारत को कनाड़ा की जांत में सहयोग देना चाहिए अब एहम ख़बरें 2024 के जंग गाउं के वोटरों पर बीजेपी के नजर उपलब जियों को गाउंगाउं पहुचाईगी सरकार 15 औरत दोड़ने को तयार मद्रपदेश के बाद राजिस्तान में भी उतारे जाएंगे बड़े-बड़े सिनापती केंद्रिय मंत्री गजेंदर शेखावत अर्जुन नाम मेहिकबाल के साथ साथ राज बदन डाठोड और दिया कुमारी जैसे लोक्सपा सांसत भी चुनावने उतारे जाएंगे आंद्रपदेश के पूरुपसियम चंदरबाबू नाइडू की एफाईयार को रद करनी की आचका पर 3 अक्टूबर को होगी सुनवाई 371 करोड के निस्किल डेवलप्मेंट घोटाले के सलसले में हुए हैं गरफतार आज जस्टिस एजवियन भट्टी ने सुनवाई से खुद को किया लग कॉलिजियम की 70 सिफारशे 10 महीनों से सरकार के पास अठी सुप्रिम कोर्ट बोला सरकार के कारण जुडिशरी काबिल लोगों को खो रही है ठाकूर ब्रामर विबात में जेडियो निली एंट्री मनो जाको देदी चेताबनी जेडियो मलसी संजसिंग ने कहा ठाकूर आग है उसको आग मत लगने दू मैं चेताबनी देता हूँ मनो जाको हाथ में चूडी नहीं पहने हैं मनिपूर में फिर बेकले हालात पूरा राज जी अशांत छेत्र घोशित कॉंग्रेस नेता जराम रमेश बोले पूरे मनिपूर राज जी को दिश्टरब घोशित कर दिया गया है लेकिन प्रदारमंद्री को अंडिश्टरब्ड रहने दें कॉंग्रेस बोली हम चाहते हैं कि पीम मोदी सारी पार्टियों की बैठक बुलाएं और हम सभी मिलकर मरिपूर की समस्या का कोई समाधान निकालें अगर पत्रकार सचाई दिखाना चाहते हैं तो उन्हों पर F.I.R. हो जाती है इंटरनेट पर सचाई दिखने लगी तो पांच दिन के लिए इंटरनेट बंग कर दिया गया ऐसा कब तक चलेगा खड़गे बोले मरिपूर यूद मैदान बना नाकारा सियम को बरखास करें मोदी औस्चिले ने राजकोड बंडे में भारत को जीत के लिए 343 अन की चुनौती दिया औस्चिले ने 50 ओबर में 7 रिकेट पर 322 अन बनाए ये इस मैदान पर सबसे बड़ा स्कोर है एशिन गेम्स में स्कीट शूटिंग में अनन्त जी सिंग ने जीता सिल्बर भारत के खाते में अब तक 22 मैदल आ चुके हैं जिन में से 5 गोल्ड और 7 सिल्बर मैदल शाम है भारत की तरफ से औसकर में जा रही है मल्यालं फिल्म 2018 एवरीवन इस अ हीरो गदर टू और राकी रानी रेस से बाहर टाइगर 3 का टीजर हुआ रिलीस पैंस करने लगे रियाक्ट दिवाली के वक्त रिलीस होगी फिल्म गणपती दर्शन के लिए बीजेपी नेता आशी शेलार के घर पहुँचे आमिर खान अनन्त अमबानी भी पहुँचे शुरुआती गिरावट से उबरा बाजार सेंसेक्स 173 रंग चणकर 66,000 के पारबंद एक बार फिर बाजूस में लगी छटनी के तलबार 4,000 लोगों की जा सकती है नौकरी कमपनी के भारत के नई CEO अरजुन मोहन ने बड़े पैमाने पर कमपनी में रियेश्टन चरंग की कवाईश शुरू की शिबरा सिंग चोहान ने हतियार डाले अफसरों से कहा अलविदा मद्यपदेश के मुक्किमंद्री शिबरा सिंग चोहान ने मंगलबार 26 सितंबर को वल्लब भवन के अफसरों को कथित तौर पर अलविदा आखिर क्यों कह दिया यह बड़ा सबाल प्रदेश की राजनीतिक और प्रशासनिक वीथकाओं में चर्चा का विशय बना हुआ है अभी चुनाओ की तारीकों की गोशना के पहले ही मुक्किमंद्री शिबरा सिंग दौरा मंत्राले के अफसरों के आभार जताने के तमाम नहितार निकाले जा रहे है मद्यप्देश विधानसवा चुनाबों के लिए पार्टी ने सुमबार को 49 मीलवारों के तूसरी लिष्ट जारी की है इस चूच में मद्यप्देश से आने वाले तीन केंद्रिय मंत्रियों और चार अनिसांसंदों को टिकट दिये गए मंगलवार को कैबिनेट की बैठक और उसके बाद मद्यप्देश के पूरों मुख्यमंत्रियों की परतिमाओं को वल्लब भवन में इस्तापित करने संबंदी आयोजन में शिबराज का चेरा बुजा बुजा नज़र आया शिबराज सिंग ने चोथे मुख्यमंत्रिय तुकाल में कंदे से कंधा मिलाकर सयोग करने वाली ब्योरोक्रसी का कैबिनेट बैठक में और बाद में भी आभार जताया बुरा आयोजन एक तरह से फेरवेल भावाला रहा मद्वदेश के वरिष्ट पत्रकार और राजनीतिक विसलेशक अरुन दिक्षित ने सत्तिहनी से कहा चुनावी राजलीती में नरेंद्र दामोदर्दास मोदी से बेहद वरिष्ट शिवराज सिंग चोहान को 25 सितमर को घोपाल में भरे मंच लाखों लाख पार्टी कार करता एवं राज्ज की जलता के सामने पीम मोदी ने जिस तरह से लज्जित अपमानित किया उसके बाद शिवराज के पास चारा क्या बचा है दिक्षित कहते हैं ऐसे अपमान पर शिवराज को जल्सा खत्म होते ही मुख्यमंत्री पद छोड़ने का एलान कर देना चाहिए था चुनावी जल्से में मोदी ने ना तो शिवराज का नाम लिया और ना ही मद्पदेश की योजनाओं का जिक्र किया दिक्षित ने कहा कि और तो और उस लाड़ली बहना योजना का उलेक करना भी मोदी ने मुनासित नहीं समझा जिसे Game Changer मानकर शिवराज मंद्रप्रदेश नाप रहे हैं कुल्म राकर पियम मोदी वर्ष नेता को साइडलान कर रहे हैं बज़े क्या है ये तो आप सोचें मालम हो कि गटकरी से मनभेद तो पहले से ही चल रहे हैं वसंदा राजे सिंद्या भी उसी क्रम में है कुल्म राकर मद्रप्रदेश में बीजेपी के वर्ष नेता साइडलान हो रहे हैं राजिस्तान में हो रहे हैं बाकी जगए पर भी हो रहे हैं वज़े क्या है इस पर विचार आप कर सकते हैं और बाकी खबरों के लिए बने रहे सकते हैं सत्हिंदी.com के साथ तब तक के लिए अमस्कार